Mission Buniyad से आज की हमारी कहानी है स्वादिष्ट पराठा। ये पाठ नंबर 20 है। आज सुबह तनवीर स्कूल के लिए तैयार होने के बाद यह देखने के लिए अपना लंच बॉक्स खोला कि उसकी माँ ने उसके लिए क्या तैयार किया है। वाह, आलू के पराठे! वह खुशी से उछल पड़ा। तनवीर को अपनी माँ के हाथ का बनाया हुआ पराठा बहुत पसंद है। वह इतना पसंद करता है कि किसी के साथ पराठा बांटना भी पसंद नहीं करता। वह उन्हें तुरंत खा लेता है। लेकिन आज ऐसा नहीं हुआ। स्कूल जाते समय तनवीर ने एक लड़के को देखा। लड़का उसी की उम्र का था। वह कूड़ेदान से कुछ निकाल रहा था। तनवीर ने रुककर देखा। लड़के ने कूड़ेदान से कुछ बचा हुआ खाना निकाला और खाना शुरू कर दिया। तनवीर ने कुछ देर सोचा, फिर उसने अपना स्कूल बैग खोला और लड़के को पराठा दे दिया। थोड़ी देर तक तनवीर उस लड़के को देखता रहा। खाना खाने के बाद वह लड़का फूट फूट कर रोने लगा। उसने फिर खुशी से तनवीर की ओर देखा और कहा, यह स्वादिष्ट है। तनवीर को बहुत अच्छा लगा। वह उछलते कूदते स्कूल पहुंचा। जल्द ही लंच का समय हो गया। तनवीर को भूख लग रही थी। उसने जल्दी से अपना स्कूल बैग खोला और लंच बॉक्स निकाला। एक पल के लिए उसका चेहरा पीला पड़ गया, लेकिन उसने खाली लंच बॉक्स को मुस्कान के साथ वापस अपने बैग में रख लिया। कुछ घंटों बाद स्कूल की आखिरी घंटी बजी। तनवीर दौड़कर घर पहुंचा और सीधे रसोई में चला गया। मम्मी, मुझे कुछ खाने को दो। माँ ने तनवीर को आश्चर्य से देखा और पूछा, अरे, क्या तुम्हें पराठे पसंद नहीं आए? तनवीर ने लड़के के बारे में सोचा। वह मुस्कुराया और कहा, वह बहुत स्वादिष्ट था। स्वादिष्ट पराठा के प्रश्न उत्तर कुछ इस तरह से हो सकते हैं। पहला प्रश्न है, तनवीर को किसी के साथ अपना पराठा बांटना क्यों पसंद नहीं है? तनवीर को अपने माँ के हाथ का बनाया हुआ पराठा बहुत पसंद है, इसलिए वह उसे किसी के साथ बांटना पसंद नहीं करता था। दूसरा, स्कूल जाते समय तनवीर ने क्या देखा? तनवीर ने स्कूल जाते समय देखा कि एक लड़का कूड़ेदान में से कुछ निकाल रहा था। तीसरा प्रश्न है, वह बहुत स्वादिष्ट पराठा था। तनवीर ने माँ से ऐसा क्यों बोला जबकि उसने पराठा खाया ही नहीं था? उस लड़के ने पराठा खाकर खुश होकर जिस भावना से तनवीर को कहा कि यह पराठा स्वादिष्ट है, यह खुशी तनवीर को पहली बार महसूस हुई। इस कारण तनवीर ने माँ को बिना पराठा खाए कहा होगा, पराठा स्वादिष्ट है।
चौथा पाठ है फूट फूट कर रोना से क्या मतलब है? इस मुहावरे का अपने वाक्य में प्रयोग कीजिए। फूट फूट कर रोना का अर्थ है बहुत दुखी होना। इससे वाक्य अभ्यास है, गर्मी की छुट्टियों में Mission Buniyad की कक्षा के कारण कई बच्चे फूट फूट कर रोए होंगे। जो स्कूली बच्चे हैं वो मेरी बात से अग्री करते होंगे शायद। प्रश्न पाँच है, आपका पसंदीदा व्यंजन क्या है? उसे बनाने का तरीका भी लिखिए। मेरा पसंदीदा व्यंजन सत्तू पराठा है। पहले सत्तू, नमक, लहसुन और प्याज को काटकर मसालों के साथ मिला लिया जाता है। दूसरा, आटे को गूंथ कर उसकी लोई बना ली जाती है। आटे की लोई में सत्तू का बना मसाला डालकर उसे बेल लिया जाता है। बेलने के बाद तवे पर गर्म सरसों के तेल में इसे पका लिया जाता है। पराठे को आप घी में भी बना सकते हैं। अंत में इसे आप दही और छाछ के साथ स्वाद अनुसार आनंद के साथ खा सकते हैं।